ये लोग जितने भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं, ये ऐसा है कि जितने भी यहाँ पर किसान संगठन हैं, खासतौर से नॉर्थ इंडिया में, उन लोगों ने डेढ़ सौ, दो सौ, मैक्सिमम तीन सौ, चार सौ लोगों की एक वानर सेना बनाई हुई है अपनी। और ये जब भी कुछ इस तरह का काम करना होता है तो इनको वहाँ पर भेज देते हैं। और देखिए खास तौर से किसान क्या है, किसान को तो खेती करना उसका मुख्य काम है, लेकिन ये सब जितने लोग हैं जो वहाँ पर जाते हैं, इनमें से कोई कोई खेती नहीं करता। खेती इनके घरों में कोई और कर रहे हैं, ये सिर्फ़ धरना प्रदर्शन और आंदोलन करते हैं। ये जो कल राकेश टिकैत गए थे वहाँ पे, कल उन्होंने जाकर वो कह दिया कि हम इतने चार पाँच लाख ट्रैक्टर लेकर दिल्ली में घुस जाएँगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। इन्होंने पहले जब फार्म फार्म लॉग्स के खिलाफ चल चल रहा था आंदोलन दो साल पहले, तब भी इन्होंने कहा था कि इतने लाख ट्रैक्टर आएँगे और सारी दिल्ली को चौक कर देंगे। तो तब भी ये कुछ नहीं कर पाए थे, केवल इनकी जो वानर सेना है वो लाल किले पर चढ़ गई थी, दीप सिद्धू ऐसे ऐसे लोग जो इनके शेडो में काम कर रहे थे उस समय, उन लोगों ने उत्पात मचाया था और आज यही उत्पात इन लोगों ने जंतर मंतर पे किया है। देखिए जंतर मंतर पर जो इन्होंने उत्पात किया है, ये इनकी पुरानी इच्छा थी। जब कृषि कानूनों के खिलाफ इनका प्रदर्शन चल रहा था तो उस समय इन्होंने हम ये कहा था कि हम किसान संसद बुलाना चाहते हैं। आगे की रणनीति तय करने के लिए हम जंतर मंतर पर किसान संसद बुलाना चाहते हैं, उसमें किसान संगठन सब पहुँचेंगे और हम वहाँ बैठ के विचार करेंगे। मतलब ये किसानों की संसद इनकी Ghazipur border, Singhu border, Tikri border वहाँ पे नहीं हो सकती थी, लेकिन ये चाहते थे कि हम कन्नाट प्लेस के बीच में पहुँच के वहाँ पे जो प्राइम लोकेशन है वहाँ पर बैठ के, जहाँ देश दिन भर सारा मीडिया रहता है, वहाँ पे हम धरना प्रदर्शन करें। तो ये इनकी पुरानी इच्छा थी। उस समय प्रशासन ने कहा था कि नहीं भाई ऐसे नहीं होगा, हम दिल्ली में नहीं घुसने देंगे इस तरह से किसी को भी, और जिन लोगों को आना है आपको बाकायदा उनकी हमें लिस्ट देनी पड़ेगी कि इस संगठन से ये ये लोग आएँगे और उन्हीं लोगों को परमिशन होगी और लिमिटेड लोग होंगे, एक संगठन से चालीस पचास लोग से ज्यादा नहीं आएँगे। तो इस तरीके से उनकी ये प्लान उस समय फेल हो गई थी। इसके बाद इन्होंने कोशिश की, इनकी कोशिश क्या है बार बार कि हम दिल्ली में, खासतौर से जो न्यू दिल्ली का इलाका है जहाँ पर सारी मिनिस्ट्रीज हैं, जहाँ पर सारे एमपीज रहते हैं, उनके जो बंगले हैं, बाकी ऑफिसेज हैं, जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं, कि हम वहाँ जाकर अपना उत्पात मचाएँ। ये इनकी पुरानी इच्छा है, आज से नहीं है, ये बहुत बीस तीस साल से है कि इनकी बार बार ये होता है कि हम वहाँ जाके उत्पात मचाएँ, लेकिन वो इनकी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है। आज इन्होंने इन पहलवानों के जो एक विशेष कॉज के लिए जो चल रहा है ये धरना प्रदर्शन इनका, इसको पूरी तरीके से डिरेल करने की कोशिश की। वहां पे मैं आपको बता दूं कि वहां एक बहुत छोटी सी जगह है जंतर मंतर के पास, कोई ज्यादा बड़ा नहीं है कि जैसे कि एक कोई चौराहा होता है, इतना बड़ा एक थोड़ा सा इलाका है, मुश्किल से वो वहां पे अगर स्ट्रेंथ के हिसाब से करूं तो अगर मैक्सिमम आप लोग वहां पर बुलाना चाहें तो एक हजार से लोग ज्यादा वहां एक टाइम पे नहीं आ सकते, वो भी बैठ नहीं सकते, वो भी सिर्फ खड़े हो सकते हैं। तो ऐसा वो क्षेत्र है और उसमें दोनों तरफ से जो है वो पुलिस ने बैरिकेटिंग की हुई थी, क्योंकि दिन भर मीडिया के लोग और उन मीडिया के लोगों के साथ साथ थोड़ा बहुत शरारती तत्व जो घुस जाते हैं उनको भी पुलिस को चेक करना है, कोई गड़बड़ ना कर दे, कोई आतिशबाजी ना कर दे, कोई वहां पर शरारत ना कर दे, जैसी की हरकतें ऐसे मौकों पर हो जाती हैं और पुलिस को शर्मिंदा ना होना पड़े। कुछ भी इस तरह का कोई भी इंसिडेंट हो सकता है, कोई आतिशबाजी कर दे, कोई पटाखा चला दे वहां पर जाके, किसी के साथ छेड़छाड़ कर दे, किसी के साथ मारपीट हो जाए, कोई चाकू लेकर अंदर घुस जाए, वहां पर किसी पे हमला कर दे, तो पुलिस के लिए तो सबसे बड़ी समस्या ये है। तो उन्होंने इस तरीके से दोनों तरफ से, दो तरफ से जंतर मंतर पे आप जा सकते हैं। वैसे तो एक दो तीन चार रास्ते हैं वहां जाने के, लेकिन खासतौर से जिस पॉइंट पे ये पहलवान बैठे हुए हैं वहां पर दो तरफ से इन्होंने जो अपने पुलिस के बैरिकेड्स होते हैं, जो रेलिंग्स लगाई होती हैं, वो उन्होंने ब्लॉक की हुई थी और उनके बीच में से इन्होंने मेटल डिटेक्टर लगा के एंट्री करने के पॉइंट्स बनाए हुए हैं दोनों तरफ से। कोई भी आता है, जैसे कि आज वो प्रियंका चतुर्वेदी आई थी, शिवसेना की राज्यसभा सांसद हैं, दिन भर वहां कोई ना कोई आता ही रहता है, तो मूवमेंट रहता है वहां पे, तो उन सबको उससे गुजार के लाया जाता है, उनसे पूछते हैं और उनके साथ एक दो लोगों को ही परमिशन दी जाती है। वो कुछ देर के लिए पहलवानों के साथ जहां उन्होंने अपने गद्दे तकिया वगैरह बिछाए हुए हैं वहां पर बैठते हैं और बातचीत करके चले जाते हैं। लेकिन आज इन लोगों ने जो हरकत की है वो मुझे लगता है कि पहलवानों के लिए और बड़ी मुसीबत खड़ा करने वाला है, क्योंकि इस तरीके से फिर अगर ये इस तरह का उत्पात मचाएंगे और जबरन घुसने की वहां पर इस तरह की कोशिशें होंगी तो प्रशासन को और भी कड़े कदम इसमें उठाने पड़ेंगे। और फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको याद होगा कि किसान आंदोलन जब चल रहा था तो यूपी से जो लगती हुई दिल्ली की सीमा है, जिसको गाजीपुर बॉर्डर कहते हैं, जहां पर राकेश टिकैत बैठे हुए हैं, वहां योगी आदित्यनाथ ने ऐलान करा दिया था रात में, गाजियाबाद के डीएम और एसएसपी ने पहुंच के ऐलान करा दिया था। ये 26 तारीख से अगले दिन की बात है, 27 या 28 के रात की बात है कि आप रात के 12 बजे तक इस जगह को खाली कर दें, हम इसको खाली करवा रहे हैं। उसी दिन राकेश टिकैत रोए थे, वो एक जो आइकॉनिक उनका वो वीडियो उस समय चला था, वो उसी दिन रोए थे और उन्हें उस, वो उन्होंने खुद को इतना असहाय महसूस किया था क्योंकि उस समय सौ डेढ़ सौ लोग मौजूद थे वहां पे, और जब पुलिस पहुंचेगी तो सौ डेढ़ सौ लोगों को हटाना पुलिस के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। उन्होंने रात के बारह बजे तक का टाइम दिया था। लेकिन उस समय ये बात जो है सतपाल मलिक ने, जो आज नरेंद्र मोदी को गालियां देते हैं, सतपाल मलिक उस समय मेघालय के गवर्नर थे, तो उन्होंने सीधे फोन किया था अमित शाह को और उन्होंने कहा था कि अगर राकेश टिकैत को आज जबरदस्ती वहां से हटाया गया तो हिंसा हो सकती है, ये हो सकती है। तो उस समय अमित शाह जी जो है इस पर पीछे हट गए थे। उन्होंने योगी आदित्यनाथ को फोन किया था, उन्होंने कहा था भाई आप इसके लेकर कोई एक्शन मत लीजिए, और ये बिना वजह हीरो बन जाएंगे, आप इनके खिलाफ कोई एक्शन मत लीजिए। और हुआ उल्टा कि वो जो उनका रोने वाला जो आपने सीन अभी ये दिखाया है, इसके बाद हुआ ये कि अगर योगी आदित्यनाथ ने उस दिन इन्हें हटा दिया होता तो उस दिन ही आंदोलन खत्म हो गया था, लेकिन उसके बाद इस आंदोलन ने और जोर पकड़ा और ये लगभग उसके बाद आठ नौ महीने तक चला। और उसके बाद इस, इसके बाद तो ये इसमें सारे गलत काम होते चले गए जो आप सब बता रही हैं, उस तरह के इंसिडेंट्स भी हुए और या मर्डर तक हो गए यहाँ पे। तो उसी, उसी परिस्थिति को पैदा ना होने देना चाहती है दिल्ली पुलिस, और इसलिए जो किस, ये जो धरना चल रहा है पहलवानों का, तो इसमें कोशिश ये की जा रही थी कि किस, इस, इस में जो धरना देने वाले लोग हैं उनकी संख्या ना बढ़े। पहलवान है उनके साथ पांच सात दस लोग हैं, वो सब बैठे रहें, आप मिलें और चले जाएं। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप किसी भी संगठन के सौ दो सौ आदमी आए और वो डेरा डाल लें। और जंतर मंतर पर पिछले कुछ चार पांच सालों से तो ये भी किया जाने लगा है कि किसी को भी, पहले वहां ऐसे ऐसे धरने चले हैं जो दस दस पंद्रह पंद्रह साल चले हैं। तो किसान इनके पहलवानों के साथ तो मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा छूट दी जा रही है। ये एक बार पहले भी आए थे जनवरी में, उस समय इनकी डिमांड ये थी कि साहब जो आपने तो कहा कि हजारों लड़कियों का शोषण की बात कही है, तीन या चार लड़कियों का मेन रूप से मामला है, और वो लड़कियां भी ये नहीं अभी बता पा रही हैं कि हमें, हमारे साथ जो गलत हरकत हुई थी वो किस डेट पर हुई थी, कहाँ हुई थी। वो कभी बताती हैं कि वो मलेशिया में हुई थी, कभी वो कहती हैं वो कतर में हुई थी, कभी वो कहती हैं कि दिल्ली में हुई थी। वो यही भूल गई हैं कि उनके साथ ये हरकतें हुई कहाँ थी। एक दिन पहले मीडिया में छप चुकी हैं ये चीजें, सामने आ चुकी हैं कि उन्होंने कहा है वो, वो डेट ही, वो विनेश फोगाट है, वो उनकी, उनका भी एक बयान था कहीं कि वो एग्जैक्टली भूल गई है कि ब्रजभूषण ने या किसी और, अ, कुश्ती संघ के किसी अन्य अधिकारी ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया था तो वो कहां पर किया था, अब तक वो यही नहीं रिकॉल कर पाई है। दूसरे, इसमें एक और धरना दे रही है साक्षी मलिक, जो पहलवान है, कई अवार्ड जीते हैं उन्होंने और बहुत बढ़िया प-, पहलवान भी हैं वो, और उनका बड़ा सम्मान है, देश का उन्होंने नाम रोशन किया है। लेकिन कायदे से मैं बताऊं कि इसमें जो कुश्ती संघ है उसने जो एक क्या कहते हैं कि हरेसमेंट को लेकर एक जो कमेटी बनाई हुई है वो उसकी हेड है खुद ही, उसका हेड उन्हीं को बनाया हुआ है। उन्होंने अपनी तरफ से भी कोई ऐसे इसमें एविडेंस या कोई ऐसी जांच रिपोर्ट पेश नहीं की है। दूसरे, ये जब शुरुआत में जब जनवरी में ये सब लोग आए थे तो उस समय भी इनकी मर्जी से इनका एक प्रतिनिधि बबीता फोगाट, जो इनकी चचेरी बहन है विनेश फोगाट की, आपको पता होगा कि वो दंगल फिल्म बनी है चार पांच बहनों को लेकर, she is one of them. Babita Phogat दूसरे नंबर की हैं, गीता फोगाट सबसे बड़ी हैं। तो इनके कहने पर ही उन्होंने कहा था कि हमारा भी उस कमेटी में रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, हमारे भी तरफ का एक आदमी लो, तो उसमें बबीता फोगाट को उसमें रखा गया था। तो ये बात अलग है कि वो बीजेपी से आजकल जुड़ी हुई हैं, लेकिन हैं तो इनकी बहन, रिश्तेदार हैं इनकी, इन्हीं के साथ खेलती रही हैं हमेशा से, इन्हीं इन्हीं के साथ पली बढ़ी हैं। तो अगर इनके साथ कुछ गलत हुआ है तो मुझे नहीं लगता कि वो केवल इस वजह से इनके साथ अन्याय होने देंगी कि वो इनकी बहन है या फिर वो बीजेपी से जुड़ी हुई है। तो ये इनकी मर्जी के मुताबिक ही सब कुछ अब, अब तक हुआ था। अब ये सब लोग इतना डेस्परेशन में है, ये सब लोग चाहते हैं कि तुरंत उनको इस्तीफा करा दिया जाए ब्रजभूषण शरण का। मुझे नहीं पता ब्रजभूषण शरण का क्या पार्टी में क्या स्टैंड है, उसे उसे लेकर पार्टी ने क्या तय किया हुआ है बीजेपी ने या सरकार ने। लेकिन हकीकत बात यह है कि ब्रजभूषण शरण जब से ओलंपिक संघ के अध्यक्ष बने हैं, मेरे ख्याल में पहली बात 2011 में बने थे वो, दस बारह साल से वो कुश्ती संघ के अध्यक्ष हैं और जितने भी ये पहलवान हैं, ये मर्ज हुए हैं, जितने मेडल जीते हैं इन लोगों ने, ये सब उनके कार्यकाल में ही हुआ है। उन्होंने इतनी अच्छी फैसिलिटीज पहलवान पहलवानों को दिलवाई है, सारे के सारे पहलवानों को विदेशी कोच दिए गए हैं, बढ़िया इनको पैसा मिलता है, सरकार की तरफ से फुल सपोर्ट है, इनमें से सभी को हंड्रेड परसेंट को सरकारी नौकरियाँ मिली हुई हैं, सभी तमाम तरह की सुविधाएँ हैं। अब इन लोगों ने एक जिद पकड़ ली और इनकी जिद ये है कि जब हम नेशनल लेवल के प्लेयर जो हैं, जो इंटरनेशनल लेवल पे अचीवमेंट जिन्होंने कुछ पा लिया है, बड़े जो प्लेयर हैं, तो इनका कहना है कि हमें डायरेक्ट एंट्री दो आप एशियन गेम्स में और ओलंपिक में या कॉमनवेल्थ गेम्स में। जबकि ब्रजभूषण शरण या आप कह सकते हैं कि कुश्ती संघ ने जो नॉर्म्स बनाए हैं, उन्होंने कहा है कि भाई अगर आपने एशियन गेम में भाग ले लिया है या कहीं भी पर भी भाग ले लिया है, तो वो ये चाहते हैं कि इस पूरे प्रकरण को लेके आप उस, उस पॉइंट को छोड़ दें, हम लोगों को डायरेक्ट विदेशों में जाने की परमिशन दें कि हम डायरेक्ट वहाँ पे फाइट करें, हमें नेशनल लेवल पर ना लड़ना पड़े।
जी।
तो ये सारी जो डिमांड है इनकी, ये इनकी पहले से ही मान ली गई है और ये जाँच कमेटी को पूरा नहीं होने दे रहे हैं।
जी, मतलब पार्टी।
आज जो ये हरी पगड़ी वाले हैं जो घुसे हैं जंतर मंतर पे, इन्होंने तो मोदी तेरी कब्र खुदेगी, योगी मुर्दाबाद के नारे लगाए हैं। अब बताइए मोदी और योगी का इस Wrestlers Protest से क्या मतलब है? तो ये तो कायदे से आज बजरंग पूनिया आए मीडिया के सामने बाद में, जब ये सब हंगामा हुआ तो उसके बाद बजरंग पूनिया आए जो पहलवान हैं, उन्होंने मीडिया को बाइट भी दी और उन्होंने कहा कि भाई ये सब गलत हो रहा है और इसमें सबसे बड़ा गलत हो रहा है कि इसे जातियों से जोड़कर देखा जा रहा है। ब्रजभूषण ठाकुर हैं, ये जाट हैं, तो सोशल मीडिया पर देखिए आप जाट महासभा का या वो एक ट्विटर हैंडल है उसको देख लीजिए, और इधर इनका राजपूत महा, राजपूत महासभा है, एसोसिएशन है, उनका देख लीजिए ट्विटर हैंडल, दोनों एक दूसरे को क्रॉस फायर कर रहे हैं, जबरदस्त चल रहा है दोनों का आपस में। तो ये कायदे से चीजें ये डीरेल हो गई हैं। और ये सबसे बड़ा गलत इसमें जो हुआ है ना, वो ये हुआ जिस दिन पीटी उषा आई थी, पीटी जितने इन सब लोगों ने मेडल मिला के जीते नहीं, उतने अकेली पीटी उषा ने जीते हुए हैं। उन और उनके साथ इन्होंने इस तरह का दुर्व्यवहार किया। और एक वो महिला जिसके बारे में लोग मीडिया ने खबरें भी चलाए हैं, उस महिला ने ये जो दिख रही है ये पीटी उषा का एक तरह से थप्पड़ ही मार दिया था, उन्होंने गिरेबानी पकड़ लिया था इनका। ये महिला हर धरने प्रदर्शन पे पहुंच जाती है, फार्मर Protest में भी थी। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ 100-200 लोग हैं इनके पास जो हर जगह पहुंच जाते हैं, तो ये भी उनमें से ही हैं जिसे कहते हैं ना मोदी जी के आंदोलन जीवी, तो ये भी उन्हीं आंदोलन जीवी में से है। पीटी उषा जैसी हाई कैलिबर की जो वर्ल्ड क्लास एथलीट है, मेरा मानना है कि अगर इंडिया में किसी महिला एथलीट के बारे में अगर आप लिस्ट बनानी शुरू करेंगे तो पीटी उषा का नाम सबसे पहले लिखा जाएगा। उनके साथ आपने ऐसा दुर्व्यवहार किया और आप कुश्ती संघ और जितने भी ये संगठन है खिलाड़ियों के, सीधे जो है ओलंपिक एसोसिएशन से जुड़े हुए हैं। वो आपकी बात सुनने के लिए आई थी, हो सकता है कि वो कुछ दो बात पॉजिटिव आपके लिए बोलती और उनके साथ दुर्व्यवहार हुआ। और उसके बाद मुझे दुख इस बात का हुआ कि इन किसी भी पहलवानों ने, जितने भी पहलवान बैठे हुए हैं, इस बात को लेकर खेद नहीं जताया कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए था और पीटी उषा का हम सम्मान करते हैं, इसको लेकर किसी ने कोई दुख भी नहीं जताया। तो ये तो डीरेल हो गया है आंदोलन और आज इसका सबसे बड़ा डिरेलमेंट हुआ। आज तो कायदे से एक्सीडेंट हो गया। इन लोगों की डिमांड थी कि इसमें एफआईआर होनी चाहिए, उसमें एफआईआर हो चुकी है। एफआईआर के बाद तो फिर पुलिस को और सब आगे जांच जो एजेंसियां हैं उनको सारा काम करना होता है, तो उसका वेट भी नहीं आप कर रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि हम, हमें कुछ भी नहीं, सबसे पहले इस्तीफा दिलवाओ, ये तो एक जिद हो गया। और इस तरीके से अगर इस तरह की बातें मान ली जाएंगी तो फिर तो इस देश में हर जगह धरने प्रदर्शन होंगे। कल को जो है इंडियन क्रिकेट टीम के जो खिलाड़ी होंगे उनका झगड़ा होगा तो वो भी बीसीसीआई के खिलाफ धरना लेकर बैठ जाएंगे। मतलब खिलाड़ियों के झगड़े तो किस एसोसिएशन में नहीं होते। और खिलाड़ी का जो खेलने का जो काम है ये तो कायदे से एक फाइट है, इसमें हर जगह फाइट है।
Exactly.
आपको अपने अपोनेंट से भी लड़ना है, आपको सामने जो सिस्टम है उससे भी लड़ना है, आपके सामने जो पॉइंट टेबल है उससे भी लड़ना है, जो रेफरी है उससे भी लड़ना है। ये तो खेल तो स्पिरिट का ही का, काम है, इसमें तो जो स्पिरिट है वो हर जगह आपकी बनी रहती है। तो आपको तो खेल खेलना है, हर जगह फाइट करनी ही है।
Right.
लेकिन आप ऐसे नहीं कर सकते कि अब क्रिकेटर का ये नहीं कह सकता कि ये जो अगर रेफरी होगा या ये एम्पायर होगा तो मैं इस मैच में नहीं खेलूंगा।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवीना टंडन और आप देख रहे हैं हर्ष की बात। हर्ष जी एक बहुत ही सीनियर और बहुत ही समझदार जर्नलिस्ट हैं एंड, uh, मेरे मित्र भी हैं, तो बहुत खुशी है मुझे आपको बताने के लिए कि उनका ये जो यूट्यूब चैनल है, uh, बहुत ही कामयाब है और उसके लिए मैं उनको बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ। एंड, uh, एक चीज़ ज़रूर कहूँगी उनके लिए कि वो बहुत एक अच्छे इंसान भी हैं। इंसान होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में, क्योंकि वो अपने आप अपनी लिखावट में आ जाता है। तो बहुत ही कम ऐसे हमारे होनहार जर्नलिस्ट रह गए हैं हमारी इंडस्ट्री में जो सोच कर और समझदारी के साथ, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारी के साथ आर्टिकल्स लिखते हैं। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस हर्ष जी, एंड, अ, आप लोग ज़रूर देखिए, लाइक कीजिए हर्ष की बात।